नमस्ते, आप सबका welcome है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Steam वाले kadhi pakoda। अब देखिए, वैसे जो हम कढ़ी पकौड़ा बनाते हैं ना, उसके लिए पहले पकौड़ों को तलो, फिर कढ़ी बनाओ, फिर उसे बहुत देर तक पकाओ, पर इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। मतलब फटाफट से भी काम हो जाएगा और ये इतने टेस्टी लगते हैं ना। चलिए बनाते हैं। तो देखिए, कढ़ी पकौड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम गोल बनाएंगे। तो उसके लिए एक मिक्सर में आपको डाल देनी है दो कप दही, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक और चार चम्मच बेसन और एक ग्लास पानी, और इसे ढककर आपको पीस लेना। आप ये हाथों से बाउल में भी बना सकते हैं, पर मिक्सर में करने से क्या होता है ना, कोई भी बेसन की गुठली नहीं रहती है। तो ये आपके लिए एक ट्रिक थी। अब गैस को ऑन करके एक बड़ा सा बर्तन या कढ़ाई रख देना और इसमें आपको डाल देना है दो चम्मच तेल। जैसे ही गर्म हो जाए, एक चौथाई चम्मच राई, एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच मेथी दाना, चुटकी भर हींग, पाँच से छः कड़ी पत्ते और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। अच्छे से इसे भूनने के बाद दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल दे और ये जो हमने मिक्सर में गोल बनाया था ना, वो पूरा इसके अंदर डालकर और इसके अंदर आपको डाल देना है और दो ग्लास पानी। अब देखिए, पानी आपको ज़्यादा लग रहा होगा, पर अब इसके अंदर पकोड़े भी आएंगे, इसीलिए तो दो ग्लास पानी डाल दे। उसके बाद नमक डाल देना है स्वाद के अनुसार। गोल बनाते समय भी डाला था इसलिए संभल कर डालना। अच्छे से मिक्स करते इसे उबाल आने तक आपको पकाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें अच्छा खासा उबाल आ रहा है। तो एक बार इसे मिक्स कर लेंगे और इसे हम कढ़ी को पकने देंगे मध्यम आंच पर, यानी कि मीडियम फ्लेम पर। जब तक हम पकौड़े के लिए गोल बनाएंगे तो एक बाउल में आपको डाल देना है एक कप बेसन। अब इसके अंदर हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच अजवाइन, पर उसे मसल कर डालना हाथों से। चुटकी भर हींग डाल देनी है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार डालकर अच्छे से बेसन के अंदर सारी चीज़ों को मिला ले। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें और पकौड़े के लिए जो गोल है ना, वो ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला। बस ऐसा होना चाहिए कि आप हाथों से इसे गिराएं तो पकौड़े का शेप होना चाहिए। देखिए, बेसन के कोई भी लम्स नहीं होने चाहिए, यानी कि कोई भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। अच्छे से मिलाते जाइएगा और एक कप बेसन में आधा कप पानी का इस्तेमाल होगा गोल बनाते समय। देखिए, ये ऐसा गोल होना चाहिए कि गिर रहा है। कढ़ी में भी देखिए तकरीबन दो से तीन उबाल आ गए, तो बस अच्छे से मिक्स कर ले और ये हाथों से देखिए इस तरह से पकौड़े डालते जाए। शेप वेप का कुछ भी नहीं है, जैसे होंगे वो होंगे अंदर। बस इस तरह से आपको पकौड़े डालते जाना है थोड़ी-थोड़ी जगह पर छोड़ते हुए, और इसे आपको दो मिनट तक नहीं चलाना है। दो मिनट के बाद करछी की मदद से इसे आपको इस तरह से मिक्स करना है और अब इसे आपको तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के लिए पकाना है। बीच-बीच में मिक्स करते रहिएगा, पकाते रहिएगा।
ये Steam kadhi pakoda की ख़ास बात ये है कि देखिए इसमें वैसे हम पकोड़ा तलते हैं फिर बनाते हैं, पर इसमें क्या होगा ना कि ज़्यादा तेल भी नहीं लगेगा और खाने में भी काफ़ी बढ़िया लगते हैं। दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं, कढ़ी पक, ये जो कढ़ी पकोड़ा है ना हमारे बनकर तैयार है। अब इसे कैसे खाएं मैं आपको बताती हूँ। देखिए मैंने प्लेन राइस बना लिए हैं, तो एक प्लेट में सबसे पहले ये प्लेन आपको राइस डाल देने हैं, ऊपर से ये मज़ेदार से Steam kadhi pakoda डालने हैं। और अब यहाँ पर बात ख़त्म नहीं हुई है, फिर से गैस को ऑन करके एक कढ़ाई रख देनी है और इसमें खूब सारा मक्खन, अब खूब सारा तो नहीं, बस दो चम्मच जितना बटर डाल देना। जैसे ये मेल्ट हो जाए तो इसके अंदर आपको एक चौथाई चम्मच जीरा, एक सूखी लाल मिर्च और ये प्याज को एकदम लंबा लंबा पतला पतला काट देना। ये दो प्याज है, इसे आपको भूनना है थोड़ा सा, मतलब दो मिनट तक। फिर इसके अंदर नमक डाल देना, इसे और भूनना, थोड़ा सा हल्का सा ये लाल हो जाए तो अब इसके अंदर आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालना और एक चम्मच मक्खन यानी कि बटर और डालना, अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरह से मिक्स करने के बाद ये तड़का इसके ऊपर डाल दे। सच बता रही कसम से ये इतना बढ़िया लगता है। और बाकी बचा हुआ जो तड़का है वो हम देखिए इस तरह से जो पूरी बची हुई सारी कढ़ी है ना उसके अंदर डालकर अच्छे से मिला लेना और थोड़े से धनिया के पत्ते डाल देंगे। ये जो डबल तड़का लगता है ना इतना मज़ेदार लगता है ना, इसलिए मैंने कढ़ी पकौड़ा बना रही थी तभी इसके अंदर मैंने लाल मिर्च पाउडर नहीं डाला था। तो लीजिए तैयार है बढ़िया से कढ़ी पकौड़ा। ये प्लेट के ऊपर थोड़े से धनिया के पत्ते और थोड़ा सा और कच्चा प्याज डाल दे और इसे मज़े से खा, इतना बढ़िया लगता है। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.